Hi everyone. Today we are going to learn about differences between borrow and lend. आज हम borrow और lend के बारे में पढ़ेंगे। borrow और lend की क्या मीनिंग है और इसमें क्या फ़र्क है और ये कब कब इस्तेमाल किया जाता है। नंबर वन पिक्चर में देखें, लेफ़्ट हैंड साइड पिक्चर में एक मॉम है, वो अपने बेटे को कुछ पैसे पर्स में से निकाल कर उधार दे रही है और दूसरी पिक्चर में राइट हैंड साइड पिक्चर में इनका एक बॉय है तो वो अपनी वालदा से कुछ पैसे उधार ले रहा है। तो नंबर वन पिक्चर में लेफ़्ट हैंड साइड पे जो दिखाया जा रहा है, माँ पर्स में से पैसे निकाल के उधार दे रही है। She is lending her son some money. वो अपने लड़के को कुछ पैसे उधार दे रही है। जब हम किसी को पैसे उधार देते हैं तो हम lend का वर्ड यूज़ करते हैं। जब भी कोई चीज़ उधार दी जाती है तो lend का वर्ड यूज़ किया जाता है। और दूसरी पिक्चर में he is borrowing some money from his mother. वो अपनी माँ से कुछ पैसे उधार ले रहा है। जब भी हम किसी से उधार लेते हैं तो borrow का वर्ड यूज़ करते हैं। उधार जब देते हैं तो lend यूज़ किया जाता है और जब लेते हैं तो borrow का वर्ड यूज़ किया जाता है। लेना और देना, बस इन चीज़ों को आपको याद रखना होगा कि लेना और इसमें ज़रा कन्फ्यूजन हो जाती है, अक्सर लोग मिक्स कर देते हैं, भूल जाते हैं। जब उधार दिया जाता है तो lend यूज़ होता है और जब लिया जाता है तो borrow वर्ड यूज़ होता है। सेकंड पिक्चर में बच्चा अपनी माँ से उधार ले रहा है तो हमने lend यूज़ नहीं किया, borrow यूज़ किया है क्योंकि उधार वो ले रहा है। और फर्स्ट पिक्चर में दिया जा रहा है उधार तो वहाँ पे हमने lend यूज़ किया है। प्रेजेंट कंटिन्यूस का सेंटेंस है, he is borrowing some money from his mother. वो अपनी माँ से कुछ पैसे उधार ले रहा है। पिक्चर के ज़रिए डिफ़ाइन करने की कोशिश की है lend और borrow के दरमियान फ़र्क जो है। उम्मीद करते हैं कि आपको समझ आ गया होगा। borrow का वर्ड वैसे भी यूज़ कर सकते हैं, borrow a pen, borrow a book, book उधार लेना, कलम उधार लेना, लाइब्रेरी से जिस तरह आपस में फ्रेंड आपस में ले लेते हैं तो इस तरह भी हम ये वर्ड यूज़ कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। जो भी क्वेश्चन हो वो आप मुझसे पूछ सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।